आज मैं आपको हेर के रूटीन के बारे में बताऊंगी सो दीजाथ टॉपिक्स लाइट स्टार्ट वीडियो विडियो विडाउट एनी डिले है सो सबसे पहले आपने एपने बाइल के आपके हेर के लिए आपके अरिश के पहले आपकी हेर को नरिष में अनौर को हल्दी में बनाएगा और हैर की क्रोध को क्रीस करेगा और उन्हें सायनी फॉर है को हैंश्थ कर सकते हैorgon oil है coconut oil है achievements वाइल है और को अप्लाइब करने का भी प्रॉपर मेथड है सो सबसे पहले आपने फ्यू डॉप्स लेने हैं आपने पाम के उपर और उसको अपने फिंगर टिप्स की मदद से अपने स्केल्प के उपर अप्लाए करना है से अपने अपने होड़ वर्टर शॉक टॉबल का इ सबस्क्राइब करें आप मैक्सिमम वाटर का इंटेक करेंगे आपकी बालों को बहुत स्मूथ बना देगा ग्लॉसी लुक देगा उन्हें स्ट्रॉंग करेंगा और साथ में हेर ब्रेकेज भी स्टॉप कर देगा उसके लिए नससरी है कि आप दिन में अपनी जो हाइडरे आपकी स्किन को विटामन्स प्रोवाइड करेंगा और आपकी स्केल्फ को हैल्दी रखेगा और आपके हेर को बहुत स्मूथ बना देगा अब हम दूसरे मेठिड की तरफ जाते हैं सो दूसरा मेठिड यह है कि आपने शेंपो करना है और लगाने के आदा गंदा बाद इसमाल कर सकते हैं इसमें पैरबंस नहीं है यह इसमें एंटी ऑक्सिडेंट है जो आपकी स्केल्प को हेल्दी बनाएगा आप यह मैंस के लिए डिफरेंट शैंपू आप भी यूज़ कर सकते हैं यह मसला आता है कि क्या हम गल्स MEN के शैंपू यूज़ कर सकते हैं अगर आपके शौट हैर हैं आप कर सकते हैं लैकर प sich लोग है नहीं है तो आप नहीं कर सकते हैं कि लोग हेल के ज्यादा एक्स्डा नुरिशट एक्सटर आपने हैं परभब पर रहां उसको आपने फालो करना है आप ने it's एक हेवत चासकान old के लिए अपने लिए क्ने फैस्ट करना है आपने स्केल्प के ऊपर नहीं लगाना है स्केल्प के लिए बहुत नुकसान रहा प्र mi और कर सकते हैं लोगिस्क्त कर सकते हैं लोरियल का भी यूज़ कर सकते हैं डॉब का ट्रेसमे का यूज़ कर सकते हैं सो दीज आर दा हैर कंडिशनर डाटर बैस्ट इन पाकिस्तान सो उसके बाद आपने हैर को ड्राय करना है आपने कौम कैसे करनी है वह भी एक प्रॉपर मैथेड है उसको उसको फालो कर कर के अपने हीर पे वाइक कोम करें सबस्यूस्छर करें आप कोई भी क्रेम यूज опять पार्टाइज़ Um यह को खगऑ कर देगा उसके बाद इस तरह करें कि आप पार्टेंग लाईन मानाएं जार ऑडर लेफ्ट एक्स्ट्रीम लेफ्ट आइदर एक्स्ट्रीम राइट टू दा हैड़ सो उसके बाद आप यह पार्ट लाइन बनाने के बाद अपनी जो कॉंब है उसको बैकवर्ड डारेक्शन में उसको हमेशा यूज करें हैर के उपर यह आपकी हैर को स्प्लीटिंग से है आपने यहां पर फूर पार्ट करने हैं दो के बचाए अपने हैर को चार इस्तों में तक्सीम कर लें और उसके बाद हमेशा कॉंब नीचे से शूरू करते हैं टिप्स हेर टिप्स शूरू करते हैं और अपवड की तरफ चाहते हैं इस तरह आपने डाउन से के हैर है और अपने जो हेड़ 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 हेर्स हेंगल हो चुकी हैं उसको खटम करके अपर 이 आपक्षाम के लिए राइब भायश बरना है तो इसके लिए आप कोई भी इसको वेट था है अपने हेयर को भी कर सकते हैं आप इसके लिए सेरम का भी सिमार कर सकते हैं जिसमें कम ग् तो आप सम car अगेल का अबस्टिर्ट तो आप आनियन सीड आईल भी ञ cty अची इसके यो आमेक्शन सकते हैं अब बहुत आंश्हाति भी हैर को निकाल सकते हैं अगर आप फोर्ड नहीं together यह महंगे प्रोडक्स तो आप अनियन जूस्ते इसमाल कर सकते हैं अपने हेर के उपर सो स्टेप नबर सिक्स है कि आपने नहाने के बाद जब हेर वेट है तो उस पर सीरम का एप्लाए करना है जो सीरम होगा जो आप में जो हेर में जो बंप फड़ जाते हैं उसको कम करेगा नहीं इसको आपने हमेशा वेट हेर में इस्तमार करना है फ्रम मेझ सक्षन तौ दे डान्मार इसको भी आपने स्कल्प के उपर जरा भी एप्लाए नहीं करता हूं या चो अपने कम कौन्टिटी बहुत कर सकते हैं यह चंद एक हेर सिरम हैं जो आप यूज कर सकते हैं जो कि यह लाइव-एर सिरम बहुत बहुत अमेजिंग रिजल्ट है इसके और इसकी प्राइस भी नॉर्मल है आप इसका लॉरियल का भी हेर सिरम यूज कर सकते हैं thanks for watching my video subscribe to my youtube channel and Allah Hafiz take care to yourself